स्वागत है आपका हमारे चैनल YOGA EDUCATION INDIA में। विद्यार्थियों, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको कोशिका और उत्तक यानी सेल और tissue के विषय में बताने वाली हूँ। मुख्य मुख्य पॉइंटों को आपको बताऊंगी जो परीक्षा के लिए अति उपयोगी साबित हो सकेंगे। तो चलिए आगे हम समझते हैं। सबसे पहले कोशिका को थोड़ा सा समझ लें। विद्यार्थियों, जिस तरह एक भवन की इकाई ईंट होती है, उसी प्रकार शरीर की इकाई कोशिका होती है। हर कोशिका अपने आप में जीवन के गुणों से परिपूर्ण, कार्य की दृष्टि से पूरी तरह सक्षम और संरचना की दृष्टि से परिपक्व होती है। कार्य की अपेक्षा अनुसार कोशिकाओं की संरचना में परिवर्तन हो जाता है और अलग-अलग तरह के अंग एवं तंत्र तैयार होते हैं। विभिन्न कोशिकाओं की संरचना से भिन्नता होते हुए भी सभी कोशिकाओं की मूल संरचना एक जैसी होती है और कई रचनात्मक विशिष्ट गुण उन सभी में समान होते हैं और जिसके अंतर्गत इसकी अध्ययन किया जाता है उसे कोशिका विज्ञान कहते हैं। विद्यार्थियों, आप चलिए आगे आप पॉइंट दर पॉइंट नोट कर लें। इसको मैंने समझाने के लिए आपको बताया था। तो कोशिका की संरचना के अंतर्गत अनेक कोशिकाएं अंगों को मिलाकर ही कोशिका कहा जाता है। यानी कोशिका की जो संरचना होती है इसके अंतर्गत अनेक कोशिका कोशिकीय अंगों को मिलाकर ही उसे कोशिका कहा जाता है। एक सामान्य जंतु कोशिका को संरचना की दृष्टि से मुख्य कितने भागों में बांटा जाता है? तो चार भागों में बांटा गया है। कोशिका भित्ति, कोशिका द्रव, कोशिकीय अंगक और कोशिकीय अंतस्था। यानी कोशिका भित्ति, कोशिका द्रव, कोशिकीय अंगक, कोशिका अंतस्थ। ये पूछा जा सकता है, आप इसको नोट कर सकते हैं। और सबसे छोटी इकाई सेल है, ये भी नोट कर नोट कर लेना। और फिर ये इसको थोड़ा थोड़ा समझ लें आगे बढ़ने से पहले। देखो, कोशिका भित्ति विद्यार्थियों, यह कोशिका का बाह्य आवरण होता है जो कोशिका के आंतरिक अंगों को बाह्य वातावरण से अलग करता है तथा कोशिका को एक निश्चित आकार देता है। और कोशिका द्रव, कोशिका द्रव एक ऐसा तरल रासायनिक पदार्थ जिसमें कोशिकीय अंगक स्थित होते हैं। यह कोशिका कला एवं नाभिक के मध्य होता है। और कोशिकीय अंगक जीव द्रव के अंदर पाई जाने वाली विभिन्न विशिष्ट अस्थायी संरचनाएं जिनके द्वारा कोशिका के सभी महत्वपूर्ण क्रियाएं संपादित की जाती हैं अंगक के द्वारा। और इसके और ये कोशिकीय कोशिकीय अंतस्थ, इसके अंतर्गत वे रासायनिक स्राव तथा संग्रहित पदार्थ आते हैं जो समय-समय पर बनते बिगड़ते रहते हैं और कोशिका के अंदर इस तरह की रचनाएं बराबर दिखाई देती हैं। आपने इसको समझ लिया होगा और इसको आप नोट कर लें। विद्यार्थियों, संरचना कोशिका भित्ति की मोटाई अब कोशिका भित्ति की मोटाई आप नोट कर लें। यह एक जैसे कि झिल्ली नुमा पतला आवरण जो कोशिका के आंतरिक अवयवों को बाह्य वातावरण से पृथक रखता है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया आपको, और कोशिका को एक निर्धारित स्वरूप प्रदान करता है, कोशिका भित्ति कहलाता है। और इसकी मोटाई आप नोट कर लें, मोटाई 4.5 एनएम से 10 एनएम के बीच होती है, यानी four point four point five N M से 10 एनएम के बीच होती है इसकी मोटाई। और इसकी जो है रचना जो होती है किससे होती है, इसकी रचना किससे होती है, यह नोट कर लें विद्यार्थी। यहाँ मैंने मेन मेन रखा है, ये आप नोट करते चलें बस। इसकी रचना फास्फोलिपिड स्तर एवं प्रोटीन से मिलकर बनती है, यानी इसकी जो रचना होती है फास्फोलिपिड स्तर एवं प्रोटीन से मिलकर बनता है। ठीक, ये इतना आप नोट कर लें। और कार्य कोशिकाओं कोशिकाओं अंगों की सुरक्षा देना, यानी जो कोशिकाएं कोशिका है उसके अंगों की सुरक्षा देना, बाह्य उद्दीपनों को ग्रहण कर सकती है यह, और कोशिका भित्ति पारदर्शी एवं परिवर परिवर्तित यानी परिवर्ती प्रकृति और आवश्यकता पड़ने पर अपनी आकृति में परिवर्तन कर सकती है। इसके क्या कार्य हैं? कार्य आप ध्यान रखें, क्योंकि कार्य तो पूछा जा सकता है। देखो, कोशिकाओं अंगों की सुरक्षा प्रदान करती है, ठीक, कोशिकीय जो होती हैं कोशिकीय अंगों की सुरक्षा प्रदान करती है। दूसरा है बाह्य उद्दीपनों को ग्रहण कर सकती है। तीसरी है कोशिका भित्ति पारदर्शी एवं परिवर्ती प्रकृति और आवश्यकता पड़ने पर अपनी आकृति में परिवर्तन भी कर सकती है। और इसके माध्यम से ही एक कोशिका का दूसरी कोशिका से तथा कोशिका का बाह्य वातावरण से संपर्क बनता है। और कोशिका भित्ति में ही विभिन्न प्रकार के ग्राही तत्व होते हैं जो कोशिका में प्रवेश करने वाले पदार्थों की प्रकृति के आधार पर उनके आवागमन का नियंत्रण करते हैं और इसके द्वारा ही कोशिका को पोषक पदार्थ पहुंचते हैं तथा त्याज्य पदार्थ बाहर निकलते हैं। तो आपने मुख्य मुख्य कार्यों को नोट कर लिया होगा। अब विद्यार्थियों थोड़ा सा ये समझें, कोशिका भित्ति के आर पार पदार्थों का आवागमन, क्योंकि यह NET के सिलेबस में है या जितना मैं बता रही हूँ सब NET के सिलेबस में है। कोशिका भित्ति के आर पार पदार्थों का आवागमन कितने प्रकार से? दो प्रकार से, निष्क्रिय और सक्रिय प्रक्रिया। यानी निष्क्रिय प्रक्रिया होती है और सक्रिय प्रक्रिया होती है। निष्क्रिय प्रक्रिया इस तरह आप नोट करेंगे, ये समझेंगे कि बिना शक्ति के आ जा सकते हैं, यानी ऊर्जा खर्च नहीं होता है इसमें। निष्क्रिय प्रक्रिया में बिना शक्ति के आ जा सकते हैं, ऊर्जा नहीं खर्च होता है। इधर थोड़ा सा समझ लें ताकि आपके ध्यान में रहे। देखो, इन प्रक्रियाओं में, इन निष्क्रिय जो प्रक्रिया होती है, जो कोशिका भित्ति के आर पार पदार्थों का आवागमन होता है, इन प्रक्रियाओं में पदार्थ कोशिका भित्ति के आर पार बिना किसी शक्ति के आ जा सकते। इन प्रक्रियाओं में किसी भी प्रकार की कोशिकीय ऊर्जा खर्च नहीं होती है। पदार्थ के अणुओं का ऐसा आवागमन उन अणुओं से निहित अपनी गतिज ऊर्जा के द्वारा हो जाता है और अलग से किसी प्रकार की ऊर्जा या शक्ति की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक, लेकिन आप यह पॉइंटों में नोट करें, क्योंकि क्वेश्चन तो पॉइंटों में पूछा जाता है ना, बिना शक्ति के आ जा सकते हैं निष्क्रिय प्रक्रिया और ऊर्जा खर्च नहीं होती है। और इसमें कितने प्रकार हैं? विसरण, सुगमीकृत विसरण, परासरण और डायलिसिस। विसरण, सुगमीकृत परिसरण, परासरण और डायलिसिस। विसरण का थोड़ा सा समझ लें कि विसरण प्रक्रिया के अंतर्गत किसी पदार्थ के अणु या आयन अपनी अधिक सांद्रता वाले भाग से कम सांद्रता वाले भाग की तरफ गति करते हैं। और सुगमीकृत विसरण में चयनित परागम्य झिल्ली के आर पार एक अन्य विसरण विधि द्वारा रासायनिक अणुओं आयनों का आवागमन होता है, जिसे सुगमीकृत विसरण कहते हैं। और परासरण के द्वारा, इसके द्वारा पानी के अणु एक चयनित परागम्य झिल्ली के उस पार जा सकते हैं जहां पानी युक्त गाढ़ा घोल और उनकी सांद्रता अपेक्षाकृत कम है। ठीक, और डायलिसिस, डायलिसिस विद्यार्थियों, यह तो जो है इस सीधा डायरेक्ट बताया गया है। डायलिसिस इसमें जो है NET के सिलेबस में रखा गया है कि डायलिसिस यह वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत एक चयनित पारगम्य झिल्ली के द्वारा विसरण कराकर छोटे अणुओं को बड़े अणुओं से अलग किया जाता है। थोड़ा सा और समझ लें इसमें कि इसी सिद्धांत को कृत्रिम गुर्दा रूपी डायलिसिस जो होती है, डायलिसिस मशीन में उपयोग में लाकर रक्त को शुद्ध किया जाता है। रक्त को डायलिसिस मशीन से होकर प्रवाहित करा जाता है, जिसके परिणामस्वरूप छोटे-छोटे अनुपयोगी, अनुपयोगी और त्याज्य अणु रक्त से निकलकर बाहर आ जाते हैं और रक्त शुद्ध हो जाता है और फिर उस शुद्ध रक्त को वापस रक्त वाहिकाओं में पहुंचा दिया जाता है। तो ये हो गया डायलिसिस। ठीक, विसरण, सुगमीकृत विसरण, परासरण, डायलिसिस। अब सक्रिय प्रक्रिया, सक्रिय प्रक्रिया में आवागमन के लिए विशेष प्रयास किया जाता है, यानी इसमें एटीपी खर्च होता है, यानी इसमें ऊर्जा खर्च होती है। ठीक, इसमें विद्यार्थियों इस, इसमें भी तीन है, आप नोट कर लें। सक्रिय आवागमन, फाइगोसाइटोसिस, सक्रिय आवागमन और फाइगोसाइटोसिस और पिनोसाइटोसिस। सक्रिय के अंतर्गत तीन तरह से इसका ये जो है इसमें प्रयोग होता है, यानी कार्य होता है, यानी प्रक्रियाएं होती हैं। तो देखो सक्रिय आवागमन का आप ये सबसे पहले यह समझ लें कि इस आवागमन के लिए विशेष प्रयास किया जाता है और एटीपी खर्च होती है, यानी ऊर्जा का ऊर्जा खर्च होता है, और इसमें निष्क्रिय में खर्च नहीं होता। जैसा कि आप नाम से ही समझ लें कि निष्क्रिय सक्रिय, तो सक, इसमें सक्रिय आवागमन आवागमन को समझ लें कि यानी एक्टिव ट्रांसपोर्ट इसको कहते हैं सक्रिय आवागमन को। में कोशिका भित्ति के आर पार कम सांद्रता युक्त रसायनों के अणु अपेक्षाकृत अधिक सांद्रता की ओर चले जाते हैं। इस काम में ऊर्जा की आवश्यकता होती है जो कोशिका के अंदर एटीपी नामक पदार्थ को तोड़कर उपलब्ध कराई जाती है। ठीक, और फाइगोसाइटोसिस को समझ लें कि इसके अंतर्गत कोशिका भित्ति पोडिया का रूप बनाकर बड़े बड़े ठोस अणुओं को निगल लेती है, इस इसीलिए इसको फाइगोसाइटोसिस कहा जाता है। ये पूछा जरूर जा सकता है। और पिनोसाइटोसिस इसको समझें, यानी पिनोसाइटोसिस अंतर्गत कोशिका भित्ति पोडी सॉरी इस, इसे जो है ये फाइगोसाइटोसिस है जो इसको इसको एक और नाम नोट कर लें, यानी कोशिका भक्षण भी इसको कहते हैं। जैसे पूछा जाए कोशिका भक्षण किसको कहते हैं, तो आप फाइगोसाइटोसिस को भी आप टिक कर सकते हैं। और इसको पिनोसाइटोसिस को समझें, जिसे सेल ड्रिंकिंग भी कहते हैं। इसके अंतर्गत कोशिका इसके अंदर कोशिकाएं कोशिका भित्ति की मदद से बाहरी तरल पदार्थों को पी जाती हैं, इसीलिए तो इसको सेल ड्रिंकिंग कहते हैं, पिनोसाइटोसिस। कोशिका भित्ति कुछ तरल अणुओं को चारों तरफ से घेर कर उस द्रव को अपने अंदर खींच लेती हैं और फिर उसे अपने कोशिका द्रव में मिला लेती हैं। इतना विद्यार्थियों आपने समझ लिया होगा, और ध्यान से समझिए, क्योंकि अगर ध्यान से नहीं समझेंगे तो ये आपको कठिन लगे। अगर एक बार में नहीं समझ में आएगा तो दो तीन बार देख लीजिएगा वीडियो, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब विद्यार्थियों कोशिका अंग, अंगक को रखा गया है सिलेबस में, इसको भी समझें। कोशिकीय अंगक, और यहाँ भी मेन मेन मैं रख रही हूँ। अंगक कोशिका द्रव के अंदर अनेक विशिष्ट रचनाओं वाले कितने अंग होते हैं? नौ अंगक होते हैं। वह कौन कौन से हैं? केंद्रक, राइबोसोम, अंतर्द्रव जालिका, Golgi complex, lysosome, mitochondria, peroxisomes, cytoskeleton, centrosome. ये हो गए नौ अंग, यानी केंद्रक, राइबोसोम, अंतर्द्रव जालिका, Golgi complex, lysosome, mitochondria, peroxisomes, cytoskeleton, centrosomes. अब इधर तो इसमें थोड़ा थोड़ा आप समझ लें।
केंद्रक के अंदर अनुवांशिक तत्व यानी जीन पाया जाता है और आरबीसी में केंद्रक नहीं होते, यह भी नोट करें। ये सब सब अब विद्यार्थियों या तो हम जो है बहुत सारे क्वेश्चन तैयार कर दें तो इससे कोई मतलब थोड़ी ना, आप इसको ध्यान समझें, देखना कितने आंसर इसमें तैयार हो सकते हैं। देखो केंद्रक के अंदर अनुवांशिक तत्व क्या पाया जाता है, जीन पाया जाता है। आरबीसी केंद्रक, आरबीसी जो रेड ब्लड सेल्स होता है उसमें केंद्रक नहीं पाया जाता है और अस्थिपेशी तंतु में एक से अधिक केंद्रक होते हैं, ध्यान दें यहाँ पर। और केंद्रक में डीएनए यानी केंद्रक में डीएनए पाया जाता है और मनुष्यों में छियालीस क्रोमोसोम होते हैं जो जोड़े में रहते हैं। मनुष्यों में छियालीस क्रोमोसोम होते हैं जो जोड़े में रहते हैं और जोड़ों की संख्या, अगर जोड़ों की संख्या गिनी जाए तो ट्वेंटी थ्री होती है, लेकिन ऐसे क्रोमोसोम होते हैं वो फोर्टी सिक्स होती है। विद्यार्थियों क्रोमोसोम को गुणसूत्र भी कहते हैं, गुण सूत्र भी कहते हैं क्रोमोसोम को, ये ध्यान रखना, ये क्रोमोसोम ना समझ में आए। अब राइबोसोम समझ लें थोड़ा। ये छोटे छोटे दाने जैसी इनकी रचना होती है, इनका आकार अधिकतम 25 एनएम होता है। ये राइबोसोम, राइबोसोमल और राइबोन्यूक्लिक यानी राइबोसोमल और राइबोन्यूक्लिक इस, इसमें अम्ल होता है, उसे क्या कहते हैं, उसे आरएनए कहते हैं। अब ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि आरएनए कहाँ पाया जाता है, आरएनए राइबोसोम में पाया जाता है। उस अम्ल का नाम राइबोसोमल राइबोन्यूक्लिक यानी राइबोन्यूक्लिक और इस अम्ल का जैसे शार्ट में आरएनए, इसको आरएनए कहते हैं, एवं कुछ राइबो राइबोसोम प्रोटीन से मिलकर विद्यार्थियों राइबोसोम प्रोटीन से मिलकर बनता है, यानी इसका निर्माण प्रोटीन से, इसका निर्माण राइबोसोमल प्रोटीन से मिलकर बनता है, ठीक। और इनका निर्माण केंद्रक अणु से के द्वारा होता है और यह आनुवांशिक निर्देश प्राप्त करके ये प्रोटीन संश्लेषण करते हैं। ये हो गया इनका काम, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, समझते हैं अंतर्द्रव जालिका। यह दो प्रकार से है, दानेदार अंतर्द्रव जालिका और चिकनी अंतर्द्रव जालिका। कोशिका द्रव को यांत्रिक मजबूती यह प्रदान करता है और नवनिर्मित अंतः कोशिकाओं का यानी पदार्थों को स्टोर करता है। दानेदार अंतर्द्रव जालिका और चिकनी अंतर्द्रव जालिका होती हैं, इसमें दो प्रकार की होती हैं। और इसका जो है यह का इसका कार्य क्या है, कोशिका द्रव को यांत्रिक मजबूती प्रदान करना और नवनिर्मित अंतः कोशिकाओं के यानी कोश अंतःकोशिकीय पदार्थों को स्टोर करना, इसका यह काम है अंतर्द्रव जालिका का। अब गाल्जी कॉम्प्लेक्स समझते हैं।
गाल, गाल्जी का कॉम्प्लेक्स विद्यार्थियों, इसके जो है जो प्लेट है, ये प्लेटों तरह, यानी कि इसको थोड़ा सा समझ ले तो आपके जो है समझ में आ जाएगी। और अंत अंतर्जालिका तो यही है कि जो है कोशिका के अंदर दोहरी झिल्ली वाली अलग अलग आकार की वाहि वाहिका नुमा रचनाएं होती हैं, जिन्हें अंतर्दो जालिका कहते हैं। ठीक, यह मैंने पॉइंट पॉइंट में आपको नोट करा दिया था। अब गाल्जी कॉम्प्लेक्स थोड़ा समझ लें कि यह के जो है ये होता है केंद्रक के केंद्रक के बहुत नज़दीक। ये जो गाल्जी कॉम्प्लेक्स है केंद्रक के बहुत नज़दीक स्थिर चार से आठ चार से आठ झिल्ली वाले कोषों से निर्मित रचना को गाल्जी कॉम्प्लेक्स कहते हैं। ये सारे कोष एक के ऊपर एक के ऊपर एक रखी बड़ी प्लेटों की तरह एक दूसरे के ऊपर सजे रहते हैं और इनको क्या कहते हैं, इन, इनके इस जो प्लेट होते हैं इनको कहते हैं सिस्टर्नी, सिस्टर्नी कहते हैं। ये नोट करें, गाल्जी कॉम्प्लेक्स सिस्टर्नी कहते हैं। और सिस्टर्नी के तीन प्रकार होते हैं, सिस और मीडियल, सिस, मीडियल और ट्रांस। और इसका कार्य नोट कर लें, प्रोटीन का परिशोधन, छटाई, पैकिंग तथा ज़रूरत के अनुसार कोशिकाओं के विभिन्न हिस्सों तक पहुंचाना जहां पर आवश्यकता हो। ठीक, अब लाइसोसोम थोड़ा समझ लें। लाइसोसोम इसके अंदर एंजाइम भरा होता है जो जटिल अणुओं को तोड़ता है, यानी जटिल अणुओं को वो तोड़ते हैं एंजाइम द्वारा ही। ध्यान दें विद्यार्थियों, यहाँ एंजाइम द्वारा ही रोगाणुओं, जीवाणुओं तथा बैक्टीरिया आदि को निकल निकाल कर पचा कर नष्ट कर देते हैं एंजाइम द्वारा, इसका ये कार्य है। और माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया विद्यार्थियों यह कोशिका का पावर हाउस है। यह भी यह ध्यान से दे, दे, एक एक पॉइंट को इसमें ध्यान दें, क्योंकि यह सीधा रखा गया है NET के सिलेबस में, इस इस शब्द को ही रख दिया गया है कोशिका अंगक, और फिर माइटोकॉन्ड्रिया को भी रखा गया है अलग से। तो यह कोशि कोशिका का पावर हाउस है, यह ध्यान दें, इस तरह क्वेश्चन बनते हैं। ये कोशिका के अंदर ऊर्जा उत्पादन तथा उसके संरक्षण का द्योतक है। कोशिका में आए हुए कार्बन यौगिक जैसे ग्लूकोज के ऑक्सीजन की उपस्थिति में प्रज्वलन से ऊर्जा उत्पन्न होती है और वह एटीपी के रूप में माइटोकॉन्ड्रिया में संरक्षित रहती है। एक एक हिसाब से इसको आप ऊर्जा गृह भी कह सकते हैं। ठीक, चलिए, और ये जो है इसमें ज़्यादा ये जो और अंग थे उसमें जो है नहीं बताया गया है, यानी सिलेबस में नहीं है। अगर पढ़ना चाहेंगे तो आप बुक से पढ़ सकते हैं। यहाँ पर जितना सिलेबस में है मैं उतना ही रख रही हूँ। अब उत्तक को समझते हैं, ध्यान से समझना विद्यार्थियों।
मानव शरीर की सूक्ष्मतम इकाई कोशिका है। सबसे छोटी इकाई कोशिका है। मानव शरीर में मूलतः लगभग 600 खरब यानी सिक्स सिक्स हंड्रेड खरब कोशिकाओं की सुव्यवस्थित संगठनात्मक संरचना है। एक समान संरचना एवं एक समान कार्य वाली कोशिकाओं का व्यवस्थित संगठन उत्तक कहलाता है। यानी मानव शरीर की सूक्ष्मतम इकाई कोशिका है, यह भी ध्यान दें, या यह आप क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पूछा भी गया। और मानव शरीर मूलतः लगभग 600 खरब कोशिकाओं की सुव्यवस्थित संगठनात्मक संरचना है। एक समान संरचना एवं एक समान कार्य वाली कोशिका का व्यवस्थित संगठन उत्तक कहलाता है। ठीक, और ये कोशिकाएं अंतरकोशिकीय पदार्थ से जुड़ी रहती हैं, जिनका नाम कोलेजन प्रोटीन है। यह आप नोट कर लें। ये कोशिकाएं परस्पर अंतरकोशिकीय पदार्थों से जुड़ी रहती हैं, जिनका नाम क्या है? कोलेजन प्रोटीन है। और यह प्रोटीन अति सूक्ष्म तंतुओं के रूप में रहता है। यह प्रोटीन किस प्रकार से रहता है? अति सूक्ष्म तंतुओं के रूप में रहता है। ऊतकों को यानी ऊतकों की कोशिकाओं के मध्य तरल पदार्थ रहता है, उसे क्या कहते हैं? उसे ऊतक द्रव कहते हैं, यानी tissue फ्लूइड कहते हैं। ठीक, अब ऊतकों के प्रकार नोट कर लें आप, पूछा जा सकता है ऊतकों के कितने प्रकार हैं? चार प्रकार हैं। कौन कौन से हैं? उपकला उत्तक, संयोजी उत्तक, मांसपेशियां पेशीय उत्तक और तंत्रिका उत्तक। ऊतकों के कितने प्रकार हैं? चार, उपकला, संयोजी, मांसपेशियां, तंत्रिका। ठीक, अब उपकला उत्तक को समझते हैं। विद्यार्थियों, उपकला उत्तक मानव शरीर व उनके बाहरी तथा भीतरी अंगों की बाह्य परत यानी लेयर का निर्माण करता है। यह परत शरीर तथा शरीर के सभी अंगों को आच्छादित कर एक सुरक्षात्मक आवरण का रूप लिए होती है, जिसे त्वचा के रूप में जाना जाता है। और शरीर की अनेक ग्रंथियाँ, शरीर की अनेक ग्रंथियाँ, पाचन अंग, श्वसन अंग, जननांग, रक्त वाहिनियाँ आदि सभी की नलियाँ इससे निर्मित होती हैं। इस उपकला उत्तक से क्या-क्या निर्मित होती हैं? शरीर की अनेक ग्रंथियाँ जो होती हैं, पाचन अंग, श्वसन अंग, जननांग, रक्त वाहिनियाँ आदि सभी की नलियाँ इससे निर्मित होती हैं उपकला उत्तक से। और उपकला उत्तक के दो भाग हैं, सामान्य उपकला उत्तक, संयुक्त उपकला उत्तक। ठीक, उप, सब पहले है उत्तकों के प्रकार है। पहले उत्तक कितने प्रकार? चार प्रकार के, ये रहे चार प्रकार के उपकला उत्तक, संयोजी उत्तक, मांसपेशीय उत्तक, तंत्रिका उत्तक। अब उपकला, फिर उपकला उत्तक को आप समझ रहे हैं ना, तो उपकला उत्तक में भी दो भाग हैं। वे कौन कौन से हैं? सामा जो है सामान्य उपकला उत्तक और संयुक्त उपकला उत्तक। अब हम समझेंगे सामान्य उपकला उत्तक को समझेंगे, इसके अंदर और समझेंगे। सामान्य उपकला उत्तक में पांच प्रकार हैं, वे कौन कौन से हैं? वह हैं सलका सलका सलकाभ उत्तक उपकला उत्तक, स्तंभाकार उपकला उत्तक, ग्रंथिल उपकला उत्तक, रोमक उपकला उत्तक और संवेदनिक संवेदनिक उपकला उत्तक। तो सामान्य उपकला के पांच प्रकार: शल्काभ, स्तंभाकार, ग्रंथिल, रोमक, संवेदनिक उपकला उत्तक। ठीक, यानी उत्तकों के चार प्रकार, उसमें से पहला उपकला है, उपकला में फिर दो हैं पार्ट, फिर यानी उपकला में दो पार्ट कौन कौन से, कौन कौन से उपकला में दो पार्ट हैं? सामान्य और संयुक्त। तो सामान्य में फिर पांच पार्ट हैं, पांच पार्ट जो है पांच प्रकार हैं, कौन से? शल्काभ, स्तंभाकार, ग्रंथिल, रोमक, संवेदनिक। ठीक, अब संयुक्त उपकला उत्तक के दो प्रकार हैं। तो संयुक्त उपकला उत्तक के दो प्रकार कौन कौन से हैं? स्तरित यानी परतदार उपकला उत्तक और अनवर्ती उपकला उत्तक। अब संयोजी संयोजी उत्तक के विषय में थोड़ा सा समझ लें। संयोजी उत्तक विद्यार्थियों, जैसा कि आप नाम से ही समझ सकते हैं, संयोजी, ठीक, तो शरीर के भीतरी अंगों या रचना विशेष को आपस में संयोजन अर्थात जोड़ने वाले उत्तकों को संयोजी उत्तक कहते हैं। ठीक, और ये उत्तक शरीर को आधार तो देते ही, साथ ही पोषण एवं संरक्षण भी प्रदान करते हैं और शरीर में इन उत्तकों की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है। शरीर में ये सबसे ज़्यादा मात्रा पाई जाती है, यानी कि शरीर के लगभग सभी अंगों के यह मध्य पाए जाते हैं। ये उत्तक शरीर को आधार तो देते ही, साथ ही पोषण एवं संरक्षण भी प्रदान करते हैं और शरीर में इन उत्तकों की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है, यानी शरीर में सबसे ज़्यादा इसी संयोजी उत्तक की मात्रा होती है। और ये शरीर के लगभग सभी अंगों के कहाँ पाए जाते हैं? मध्य में पाए जाते हैं। और आधारभूत पदार्थ, आधारभूत पदार्थ या मैट्रिक्स अंतरकोशीय कोशिका अंतर कोशिकीय पदार्थ मात्रा अधिक होती है इसमें। मेन पॉइंटों को नोट करें कि ये शरीर के लगभग सभी अंगों के मध्य पाए जाते हैं। आधारभूत पदार्थ या मैट्रिक्स अंतरकोशिकीय पदार्थ मात्रा अधिक होती है इसमें।
इसमें सबसे ज़्यादा ये मात्राएं होती हैं। इसी कारण, इसी पदार्थ की अधिकता के कारण इस आधार में संयोजी उत्तक आठ प्रकार के होते हैं, इसकी अधिकता के कारण। ठीक, तो वे कौन कौन से हैं, नाम नोट कर लें विद्यार्थियों। अवकाशी, वशीय, तंतुमय, प्रत्यास्थ, उपस्थि, लासिका, अस्थि और रक्त। अब आगे समझते हैं पेशीय उत्तक। संयोजी उत्तक को समझ लिया। संयोजी उत्तक में शरीर के अंगों में के मध्य पाई जाती हैं और सबसे ज़्यादा मात्रा होता है किसका, कौन सा पदार्थ, मैट्रिक्स अंतरकोशिकीय। ठीक, आधारभूत या आधार आधारभूत या मैट्रिक्स अंतरकोशिकीय पदार्थ की अधिक मात्रा के कारण आठ प्रकार की होती हैं, यानी सबसे ज़्यादा होती हैं जो अवकाशी संयोजी उत्तक आप इसको कह सकते हैं, या वशीय, अतः ये तन, तंतुमय, प्रत्यास्थ, उपास्थि, लासिका, अस्थि, रक्त। तो विद्यार्थियों यहाँ पर मेन मेन नाम आप नोट करते चलें, मुख्य मुख्य पॉइंटों को नोट कर लें, क्योंकि और इसके अंदर से अगर समझना है तो आपको जो है बुक पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम यहाँ समझाने बैठ जाएंगे तो बहुत ज़्यादा मतलब एक ही टॉपिक पर बहुत सारे वीडियो बन जाएंगे और इसी में से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और रक्त के बारे में मैं आगे आपको बताऊंगी, रक्त के बारे में भी बताऊंगी, अस्थि के बारे में भी बताऊंगी और इन सब के विषय में आगे आगे धीरे धीरे बताऊंगी, लेकिन आप यहाँ पर मेन मेन पॉइंटों को आप नोट कर लें। ठीक, अब आगे हम समझेंगे पेशीय उत्तक। विद्यार्थियों, पेशीय हमारे शरीर में, ध्यान समझना, इसमें बहुत सारे आंसर निकलेंगे। पेशीय हमारे शरीर की गति, हलन चलन पेशियों के सहयोग से होती है। हमारे शरीर की जो गति है, हलन चलन है, जो यानी कार्य करते हैं, पेशियों के सहयोग से होती है। अर्थात हमारा चलना फिरना, उठना बैठना, भागना दौड़ना या किसी भी दैनिक क्रियाकलाप के लिए हिलना डुलना पेशियों के बिना तनिक भी संभव नहीं होता है। बिना पेशियों की गति के व्यक्ति मात्र एक मूत्र मूर्ति बनकर रह जाएगा। व्यक्ति मात्र एक मूर्ति बनकर रह जाएगा, निश्चल, निश्चेष्ट और निष्क्रिय हो जाएगा बिना पेशियों के। ठीक, और इसमें फैलने व सिकुड़ने की अद्भुत प्राकृतिक क्षमता होती है, क्योंकि ये संकुचनशील ऊतक की बनी होती हैं। पेशियां अस्थियों तथा त्वचा के बीच सुरक्षित रहती हैं। ठीक।
और अब ये आपने समझ लिया होगा। और यह भी थोड़ा एक लाइन सम, मैं समझा दूं कि ये अस्थि संधियों पर उपस्थ एवं स्थित होकर अस्थियों को परस्पर जोड़ने का भी कार्य करती हैं। ठीक, अस्थियों को मोड़ने के लिए ये सिकुड़ती हैं तथा फैलाने के लिए ये सीधी होती हैं। तो आशा करते हैं आपने समझ लिया होगा। अब मुख्य पॉइंटों को, उसमें भी मुख्य पॉइंट समझते चलें, ध्यान रहेगा आपको, और मुख्य पॉइंटों को आप नोट्स भी करते चलें, नोट बनाते चलें। यानी शरीर की कुल भार, अब ये क्वेश्चन कई बार जो है पूछा गया होगा, आपने देखा होगा, शरीर शरीर के कुल भार कितना होता है, यानी पेशियां जो होती हैं शरीर के कुल भार कितनी होती हैं, चालीस से पचास प्रतिशत। जो पेशियां होती हैं शरीर से जितना, जैसे शरीर का जितना भार है, जितना वजन है, उससे चालीस से पचास प्रतिशत होती हैं। और इसमें यह साम्यावस्था बनाए रखने के लिए इसमें पांच विशेष गुण पाए जाते हैं। वे कौन कौन से हैं? संकुचनशीलता, प्रसार, उत्तेजनशीलता, प्रत्यास्था प्रत्यास्थता और लयात्मकता। कौन कौन से पांच विशेष गुण हैं साम्यावस्था बनाए रखने के लिए पेशियों में? संकुचनशीलता, प्रसार, उत्तेजनशीलता। तो पेशियां शरीर के कुल भार से 40 से 50 प्रतिशत होती हैं। साम्यावस्था बनाए रखने के लिए इसमें पांच विशेष गुण होते हैं: संकुचनशीलता, प्रसार, उत्तेजनशीलता, प्रत्यास्थता, लयात्मकता। ठीक, और पेशियों के फिर प्रकार आप नोट करें कि कंकाल पेशी, चिकनी पेशी, हद पेशी। पेशियों के कितने प्रकार हैं? तीन प्रकार हैं, कंकाल पेशी, चिकनी पेशी, हद पेशी। अब इनको थोड़ा थोड़ा समझ लेते हैं कि कंकाल पेशी अस्थियों की गति में मदद करती है। कंकाल पेशी अस्थियों की गति में मदद करती है। रेखा रेखित यह पेशी होती है। इनके भीतर काली सफ़ेद रेखा जैसी धारियाँ दिखाई पड़ती हैं और यह हमारी इच्छा के अनुसार कार्य करती है। इसे ऐच्छिक पेशी कहा जाता है। और चिकनी पेशी आंतरिक अंगों से संबंधित इनकी संरचना में रेखाओं का अभाव होता है। कंकाल पेशी में रेखियाँ होती हैं, यानी सफ़ेद और काली, भीतर से अगर देखा जाए तो धारियाँ होती हैं और यह हमारी इच्छा के अनुसार कार्य करती है कंकाल पेशी। इस इसी कारण यह ऐच्छिक पेशी कही जाती है। और चिकनी पेशी जो होती है यह आंतरिक अंगों से संबंधित इनकी संरचना में रेखाओं का अभाव, यह आंतरिक अंगों से संबंधित रहती है और इनकी संरचना जो होती है उसमें रेखाओं का अभाव होता है, इसलिए इसे आरेखित पेशियां कहते हैं और इसे अनैच्छिक पेशी कहते हैं। मस्तिष्क के नियंत्रण से बाहर स्वतंत्र रूप से कार्य करती है। इसमें यह कहा गया है कि यह मस्तिष्क से नियंत्रण से बाहर स्वतंत्र रूप से कार्य करती है, इसलिए इसे अनैच्छिक पेशी कहा गया है। और यह मस्तिष्क के कंकाल पेशी मस्तिष्क के नियंत्रण में कार्य करती है, इसे यह कहा गया कहा गया है। और तीसरी है हृदय पेशी, यानी हृदय की भित्ति का निर्माण करती है यह, और इनके भीतर काली सफ़ेद रेखाएं दिखाई देती हैं। इन्हें रेखित पेशियां कहते हैं और इनकी क्रियाविधि मस्तिष्क के नियंत्रण से बाहर होती है, यानी हृदय पेशियों का जो है कि जो कार्य करती हैं वह मस्तिष्क के नियंत्रण से बाहर कार्य करती हैं। ये पेशियां अनैच्छिक पेशियों की श्रेणी में आती हैं। यानी एग्जाम्पल समझ लें कि जैसे कि हम चाह कर हृदय की धड़कन को ना तो बढ़ा सकते हैं और ना ही रोक सकते हैं, इसलिए ये पेशियां अनैच्छिक पेशियों की श्रेणी में ही आती हैं। यहाँ पॉइंट से समझ लें कि देखो, कंकाल पेशी, चिकनी और हृदय पेशियाँ। तो कंकाल पेशियों में रे, रेखित पेशियाँ हैं, ये ऐच्छिक है, और चिकनी आरेखित पेशियाँ हैं और इसे अनैच्छिक कहा जाता है। और हृदय पेशियाँ रेखा रेखित पेशियाँ हैं और इसे अनैच्छिक कहा जाता है, यानी चिकनी और हृदय पेशी को अनैच्छिक कहा जाता है और कंकाल पेशी को ऐच्छिक कहा जाता है। और रेखित हृदय पेशी रेखित पेशियाँ हैं और कंकाल पेशी हैं और चिकनी पेशियाँ आरेखित हैं, इसमें कोई रेखाएं नहीं किसी भी प्रकार की। अब पेशियों की क्रिया कितने प्रकार की है? दो प्रकार से, भौतिक और रासायनिक। विद्यार्थियों, भौतिक और रासायनिक के विषय में थोड़ा थोड़ा समझ लें। देखो, पेशी उत्तक में फैलने तथा सिकुड़ने का नैसर्गिक गुण होता है, अतः पेशियों में स्वतः फैलने सिकुड़ने की भौतिक क्रिया होती है। सुषुम्ना में स्थित प्रेरित प्रेरक तंत्रिकाओं के द्वारा पेशियों में उत्तेजना उत्पन्न होती है। ठीक, और रासायनिक को थोड़ा समझ लें कि पेशियों के फैलने व सिकुड़ने की क्रिया दैनिक कार्यों के दौरान होती है। इनके फैलने और सिकुड़ने से उनमें ऊष्मा यानी हीट उत्पन्न होती है, जो ऊर्जा के रूप में परिवर्तित हो जाती है या ऊर्जा पेशियां ग्रहण करती हैं। ठीक, तो कितने प्रकार की क्रिया होती है? दो प्रकार की, भौतिक और रासायनिक। इसको आपने समझ लिया होगा। और विद्यार्थियों, आगे पॉइंट में आप नोट कर लें कि पेशियों के लगातार कार्य करने पर थकने के कारण इनमें ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से उत्पन्न होने वाला दुग्ध अम्ल, यानी कौन सा अम्ल? दुग्ध अम्ल यानी लैक्टिक एसिड, जो पेशियों को थकावट उत्पन्न करता है। और थकावट दूर करने के लिए पेशियों को इस दुग्ध अम्ल का ऑक्सीकरण करना होता है। आगे समझें कि पेशियों को उद्दीप्त करने वाले यानी आपने समझ लिया कि पेशियाँ की जो है क्रिया भौतिक और रासायनिक होती हैं, और जो पेशियाँ अगर लगातार कार्य करती हैं तो उस थकावट होती नहीं है, जब दिन भर कार्य करते तो थकते नहीं हैं, तो उसमें ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से उत्पन्न होने वाला दुग्ध अम्ल जो पेशियों को थकावट, अब पेशियों को थकावट कौन उत्पन्न करता है? तो ये जो दुग्ध अम्ल है या पेशियों को थकावट उत्पन्न करता है, और थकावट दूर करने के लिए पेशियों को इस दुग्ध अम्ल का ऑक्सीकरण करना होता है। ठीक, अब आगे हम समझें, पॉइंट में आप नोट करें कि पेशियों को उद्दीप्त करने वाले ये स्राव चाहे न्यूरोट्रांसमीटर्स हों चाहे हार्मोन्स हों, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से व्यक्ति के मस्तिष्क व सुषुम्ना से ही प्रेरित होते हैं। या ध्यान देना कि पेशियों की आप नोट्स बता समझने के लिए, पढ़ने के लिए, याद करने के लिए चाहे कुछ भी हो, लेकिन यह पॉइंट आप ध्यान में रखें कि पेशियों को उद्दीप्त करने वाले ये स्राव चाहे न्यूरोट्रांसमीटर्स हों चाहे हार्मोन्स हों, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से व्यक्ति के मस्तिष्क व सुषुम्ना से ही प्रेरित होते हैं। अब आ, आगे हम समझेंगे चौथा उत्तक तंत्रिका तंत्र। ठीक, इनका जाल पूरे शरीर में फैला रहता है, जैसा कि तंत्रिका है ही है, आप समझ ही सकते हैं। तो तंत्रिका कोशिका मुख्यतः मस्तिष्क और मेरुरज्जु यानी स्पाइनल कॉर्ड में होती है। सूत्रकार रचना संदेश, इसका कार्य सूत्रकार रचना संदेश ग्रहण करना तथा आगे प्रेषित करना है। यानी तंत्रिका उत्तक जो होती है या इसका जाल पूरे शरीर में फैला रहता है। तंत्रिका कोशिका मुख्यतः मस्तिष्क और मेरुरज्जु यानी स्पाइनल कॉर्ड में होती है। सूत्रकार रचना संदेश ग्रहण करना तथा आगे प्रेषित करना। अब आगे समझें कि तंत्रिका उत्तक में संरचनाएं, तंत्रिका कोशिकाएं, तंत्रिका तंतु, न्यूरो न्यूरो न्यूरोग्लिया। तंत्रिका उत्तक में संरचनाएं तीन प्रकार से, तंत्रिका कोशिकाएं, तंत्रिका तंतु और न्यूरोग्लिया। अब आगे समझते हैं तंत्रिका कोशिका में यानी ये जो है इसमें एक कोई पार्ट नहीं है, यानी कोई प्रकार नहीं है, और तंत्रिका कोशिकाएं में चार हैं। वे कौन कौन से हैं यह नोट करें। आध्रुवीय, आध्रुवी, एक ध्रुवी, द्विध्रुवी और बहुध्रुवीय। इस तरह इसको समझाया गया है। आगे समझे तंत्रिका कोशिका की संरचना, कोशिकाएं, पार्श्वतंत्र, अक्षतंत्र। जो तंत्रिका कोशिका की संरचना है, एक है एक फर्स्ट है कोशिकाएं, दूसरा पार्श्व तंतु, तीसरा अक्षतंतु। तो इनके विषय में थोड़ा थोड़ा समझ लें।
कि कोशिकाएं यानी मुख्य केंद्रीय भाग में है यह, और इस इसमें बड़ा केंद्रक होता है। यह मुख्य केंद्रीय भाग है और इसमें यानी यानी यह तंत्रिका कोशिका का मुख्य केंद्रीय भाग है, ठीक। और इसमें बड़ा केंद्रक होता है, इसमें इसी भाग में एक बड़ा केंद्रक होता है। तंत्रिका कोशिका के जीव द्रव को यानी तंत्रिका कोशिका के जीव द्रव को क्या कहते हैं? न्यूरोप्लाज्मा कहते हैं, न्यूरोप्लाज्मा। अब यह क्वेश्चन बन सकता है कि तंत्रिका कोशिका के जीव द्रव को क्या कहते हैं? तो न्यूरोप्लाज्मा कहा जाता है और इसमें बड़ा केंद्र होता है और यह कोशिका तंत्र का मुख्य भाग होता है, ठीक। यानी यह तंत्रिका कोशिका का मुख्य केंद्रीय भाग है, मुख्य केंद्रीय भाग है कोशिका कोशिका यानी ये जो कोशिकाएं इस तंत्र तंत्रिका कोशिका की संरचना है जिसके तीन भाग थे, कोशिकाएं, पार्श्वतंत्र, अक्षतंत्र। तो ये कोशिकाएं मुख्य कोशिका के अंतर्गत यानी कोशिकाएं के अंतर्गत, और इसमें जो द्रव भरा रहता है उसको न्यूरोप्लाज्मा कहा जाता है। आगे समझे कि तंत्रिका तंतुक संयोग के प्रेषण का कार्य करते हैं। ये जो हैं तंत्रिका तंतुक संयोगों के प्रेषण का कार्य करते हैं ये कोशिकाएं, ठीक। अब पार्श्वतंत्र को समझते हैं। पार्श्वतंत्र अक्षतंत्र से छोटे होते हैं, इसमें तंत्रिका तंतक होते हैं जिनका मुख्य कार्य संदेशों को ग्रहण करना है। इसमें थोड़ा और समझ लें एक लाइन तो और अच्छे समझ में आ जाएगा आपको कि ये जो है पार्श्वतंत्र हैं, कोशिका का यानी सेल बॉडी से धागे के समान अनेक सूत्र निकलकर चारों ओर फैले रहते हैं तथा ये सूत्र के अनेक शाखाओं एवं प्रशाखाओं में बटे रहते हैं जो पार्श्वतंत्र के नाम से जाने जाते हैं। ये अक्षतंत्र से छोटे होते हैं, पार्श्वतंतु में तंत्रिका तंतुक होते हैं और जिनका मुख्य कार्य होता है संदेशों को ग्रहण करना, ठीक। इनका कार्य है, कोशिकाएं का कार्य है संयोगों के यानी तंत्रिका तंतुक संयोगों के कोशिका का कार्य था तंत्रिका तंतुक संयोगों के प्रेषण का काम करते हैं ये कोशिकाएं यानी सेल बॉडी इसमें की, और पार्श्वतंतु संदेशों को ग्रहण करना, ठीक। अब अक्षतंतु को समझते हैं थोड़ा सा। इसका मुख्य कार्य संवेदनाओं संदेशों को अगले न्यूरॉन्स के लिए आगे प्रेषित करना। अक्ष तंतु का कार्य है, इसका मुख्य यानी इसका कार्य है संवेदनाओं संदेशों जो प्राप्त हुआ है उसके अगले न्यूरॉन्स के लिए आगे प्रेषित करना। इसमें थोड़ा सा और एक लाइन समझ लें तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि कोशिकाएं जो होती हैं ये अक्षतंतु अक्षतंत्र से निकलने वाली जो है, यानी कोशिकाएं से निकलने वाली अनेक शाखाओं में से एक शाखा अपेक्षाकृत मोटी होती है, बेलनाकार व लंबी होती है, जिसे अक्षतंतु कहा जाए, यानी एक्सॉन कहा जाता है। प्राय अक्षतंतु एक शाखीय ही होती है, परंतु कुछ स्थितियों में इसमें इसमें शाखाएं भी निकलती हैं, जिन्हें क्या कहा जाता है? जिन्हें कॉल जिन्हें कॉलेटरल फाइबर्स कहते हैं, कॉलेटरल फाइबर्स उन्हें कहा जाता है। ठीक, और इतना आपने समझ लिया होगा और इतना पॉइंटों में आप नोट कर लें कि इसका मुख्य कार्य संवेदनाओं, संदेशाओं, संवेद यानी इसका अक्ष तंतु का मुख्य कार्य होता है संवेदनाओं, संदेशों को अगले न्यूरॉन्स के लिए आगे प्रेषित करना। तो आशा करते हैं आपने अच्छे से समझ लिया होगा। जहाँ कहीं ना समझ में आए कमेंट बॉक्स में शेयर करें, मैं आपको दोबारा समझा दूँगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आपको तुरंत नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। तो इसमें हमने कोशिका को समझा और उत्तकों को समझा, मिनिमम पॉइंटों को समझा है, और जहाँ कहीं ना समझ में आए कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो धन्यवाद विद्यार्थियों।